साथियो जै किसान में आपका रवी आज़ाद साथियो केंदर की मोधी सरकार ने 7 सितम्बर को 4 पर 20 प्रतीस – export duty लगाने का एलान किया यानि की निरियात कर लगाने का एलान किया एक बार फिर किसानों की उमीदों पर सरकार ने पाणी फेरने का काम किया है तमाम पीछे की फसले किसानों की बरबाद हुई है और अब की बार चावल के किसानों को ये उमीद थी कि हमारा चावल अंतरराष्ट ये मार्केट में डिमांड जादा होने के कारण भाव जादा होने के कारण MSP से उपर बिकेगा और सातियों जो 20% एक्सपोर्ट डूटी लगी है उसके बाद 500 रुपे से जादा का नुकसान किसानों को प्रती क्विंटल होगा जो धान किसानों का 3800 से लेकर के और 4000 रुपे तक बिक रहा था अब उसके दामों में भारी गिरावट आएगी और हम सरकार से ये सवाल पूछना चाहते हैं कि जब MSP से नीचे चावड बिकता है तो आप किसान की फसल खरीदने के लिए तैयार नहीं होते हैं लेकिन जब किसान को उमीद होती है कि MSP से उपर का दाम मिलेगा तो इस तरह के हतकंडे अपनाए जाते हैं और दूटी लगा करके किसानों का गड़ा घोटने का काम किया जाता है हम केंदर की सरकार को ये अपील करते हैं मांग करते हैं केंदर सरकार से कि वो इस 20% एक्सपोर्ट डूटी का जो किसान विरोधी फैंसला है उसको तत्काल प्रभाव से वापिस लें सरकार इसके पीछे ए को बें किया गया था तब एक अलजजीरा की रिपोर्ट आती है कि 12 माई को क्रेडिट ओफ लेटर अंबानी को जारी किया गया और केवल जिनके पास बेंक गारंटी थी वही निरियात कर सकते थे गेहूं 12 माई को अंबानी को लेटर जारी होता है और 13 माई को बें कर दिया जाता है गेहूं के निरियात पर बें लगा दिया जाता है सरकार जो है इस बात का जवाब दे उन्होंने अंबानी को दूसरा बड़ा गेहूं का एक्सपोर्टर बनाया ये खुला सा हुआ है इसलिए हमारी सरकार से मांग है कि वो इस एक्सपोर्ट डूटी को वापिस ले और जो चावल के किसान हैं उनकी उमीदों पर पानी फेरने का काम ना करे अन्यता किसान आंदोलन को मजबूर होगा ये किसान विरोधी फैंसला इस वीडियो को सेर करें धन्यवाद जै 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 किसान